दोस्तों आज मैं आपको खमनीजी रेसिपी बताने वाले हूँ इसमें हम दो सुपजास ग्राम धिलियों चनादा लेते हैं ये चनादा को हम दिन से अपने पेले भी गोड़ेते हैं एक अगर चाटोगरा स्मॉल पीसिस में काटा हुआ लेते हैं दोस्ते बहरा हरी मीच लेगे एक शोटा कभणा दिन्या लेगे आदा कभणा लेसं लेगे एक बड़ा लिवो लेंगे एक जे लेगे लेगे ले लेगे जाना को क्भणा लेगे लगास में अगाराग घरीमिच और नमाग बाल के पीस लिए और इस तरह से पेस्ट बना लेंगे फिर हम पेन में फोर टेबल स्पून तेल डालेंगे और उसको हम घरम करेंगे फिर उसमें हम राई घरम करेंगे और पीसे हुई पेस्ट डालेंगे फिर क्राइंडर कप में एक लास पानी डाल के वो पानी उसमें हम डाल देंगे और उसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे पेंग लो डालेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे पेंग लो डास मिनिक तक कवर ठालेंगे जिससे वो अच्छी तरह से पक जाए और वीच वीच में उसे खलाते जाएंगे अब उसमें हम सक्कर और मीमू का रस मिलाएंगे कर दो यसमें प्याएंगे कर दो तरह से अब अच्छी कर दो अब हरा लसन और हरा दून्य एड़िक कर लिजिए और अच्छी तरह से मिक्स कर लिजिए अब हमारी तेश्के खमी रेडी हो गई ये खमी सेव और खनार में दाने साथ खाने से बहुत टेश्टी लगते हैं खमी में ये, आच्छी तोसन पाल, अच्छी तोसे जासे बमा झाल, से कलम में एक भी तूएelnा, से को साथ टेश्टी तक खमी, अच्छी तोसे में वें ग्याओ बाट नहीं टा दूल is today. कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो